नमस्कार आदाब मैं हूँ प्रविन और आप देख रहे हैं न्यूस क्लिक का डेली रॉंड़ अप शो आई नाजर डालते हैं आज की मुख्यों सुर्क्यों पर विपक्ष के बाद अब न्यायाले नेवी कोविड-19 वैक्सिन की अलग-अलग कीमतों पर उठाए सवार कोविड-19 मद्य प्रदेश में 94 प्रतिशत आईस्यू और 87 प्रतिशत ऑक्सिजन बेट भरें अस्पतालों के गेट पर डम तोड़ रहे हैं मरीज क्या सरकार किसान आंदोलन को बल पूरवक खत्म करनी की और बढ़ रही है कोरोन अप्डेट देश में फिर से रिकॉड तीन लाग साथ हजार से ज़्यादा नए मां 3293 मरीजों की मां और आखर में भारती विमानों पर रोग के बाद PCCI ने विदेशी खिलाडियों को सुरक्षित घरवापसी का भरोसा दिया उचितम न्यायाले ने मंगलवार को केंद्र, राज्यों और नीजी अस्पतालों के लिए COVID-19 रोधी टीकों की अलग-अलग कीमतों का संग्यान लेते हुए मंगलवार को केंद्र सरकार को एक ऐसी मुल्य नीती के पीछे और चित और आधार बताने को कहा इससे पहले कॉंग्रेस वामदलू और आम आग्मी पार्टी ने भी इस पर सवाल उठाए थे, इसे महामारी में मुनाफ़क कमाने का प्रयास कहा गया था शिर्ष अदालत ने टीके के दाम के साथ ही महामारी के दौरान आवशक सामानों के आपूर्ती एवं सेवाव के वीत्रड से संबंदित मामले का स्वता संग्यान लेते हुए केंद्र से यह भी पूछा कि वह एक मैसे अठारह साल से अधिक ओम्रे के लोगों के लिए टीका सिंग ने पीट को बताया कि केंद्र राज्यों और नीजी अस्पतालों के लिए टीके की अलग-अलग कीमते निर्धारित की गई है पीट ने सवाल किया कि यह महमारी है और राष्टी संकत की सिती है अगर ऐसी शक्ति लागू करने का समय नहीं है तो कौन सा समय ठीक होगा आपको बता दे कि एक मही से 18 साल से उपर की हर व्यक्ति को कोविन-19 वैक्सिन लगने वाली है जिसके अलग-अलग कीमते तै की गई है राजसरकारों को यह वैक्सिन की डोज हिसाब से 400 रुपे और नीजी अस्पतालों को 600 रुपे की मिलेगी जो दुनिया के हर देश के अपने घर उस वक्त लोटना पड़ा जब उनकी पत्नी कोविन-19 से संक्रमित हो गए थी बीस अप्रेल को जब उनकी तब बिगड़ने लगी तो जवान अपनी पत्नी को पड़ों से जी ले रीवा ले गया आज घंटे की यातनापुड इंदिजार के बाद आखिरकार वे अपनी पत्नी के साथ रोते हुए उनका वीडियो वाइरल हो गया था इसी तरह अन्नी लोगों को भी अप्रेल मा में मद्र प्रदेश में ICU और ऑक्सिजन बेट की कमी के कारट जाने गवानी पड़ी नियूस क्लिक ने COVID-19 की मॉनिटरिंग के लिए बने राज पोटल पर उपलब्द आखड़ों का आकलन किया और पाया कि 26 अप्रेल तक कुल आईसी यू बिस्तर यानी 9,350 से में से 5,600 प्रतिशत और 22,580 में से 13,07 प्रतिशत ऑक्सिजन बेट खाली थे राजी के 23 जीलों में कोई आईसी यू बेट उपलब्द नहीं है जिनमें COVID-19 से सबसे खराब प्रभावत जीले इंदौर, उज्जैन, रतलाम, विदीशा है जबकि 10 जीले बालागाट, भिंड, छतरपूर, गुना, सहीत में ऑक्सिजन बेट उपलब्द नहीं है अधिकारिक आपड़ों के अनुसार, विदीशा, बालागाट, दिवास और सिवनी सहीचे जीलों में नहीं आईसी यू बेट उपलब्द है और नहीं ऑक्सिजन इसे बीज दिल्ली से एक और निराश करने वाली खबर आ रही है असल में दिल्ली में कुरोना महामारी से मचे तबाही का मंजर शम्शान धाटों पर लगातार देखने को मिल रहा है इस्तिती यह है कि लोगों को अपने प्यजनों के शवों का दास अंसकार करने के लिए 20-20 घंटों तक का इंदिजार करना पड़ रहा है यहां के एक शम्शान घाट स्तल पर मंगलवार को पचास चिताय जली वहां कई शोव पड़े हुए थे और कई अन्य वहां खड़े वाहन में रखे हुए थे किंद्री स्वास्त मंत्राय दोरा आज बुद्धवार यानि 28 अप्राइल को जारी आखड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना से फिर से रिकॉर्ड तीन लाग साथ जार नौसों साथ नाय मामले दर्श किये गए हैं इसके अलावा कोरोना से 24 घंटों में एक दिन की सबसे जादा यानि 3,293 मरीजों की मौत हुई है हालाकि इसी बिच कोरोना से फिर दो लाग 161,162 मरीजों को ठीक किया गया है और आक्टि मामलों में 96,505 मामलों की बढ़ उतरी हुई है देश में नए मामलों के साथ-साथ मौत के आकड़े भी बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं महरास्ट में आज फिर से रिकॉर्ड 895 में मरीजों की मौत हुई है दिल्ली में भी 24 घंटों में 380 मरीजों की मौत हो चुकी है वहीं उतर पिदेश में 274, 36 गड़ में 246 और करनाटक में 180, गुजरात में 170, जारकण म में 131, राजस्थान में 121 और पंजाब में 100 मरीजों की मौत हो चुकी है देश में कुल संक्रमित मरीजों की संक्या बढ़ कर एक करोड 89, 97,266 हो गई है जिन में से 2,187 मरीजों की मौत हो चुकी है देश में दिकवरी रेट खटकर 82.33 फिसदी हो गया है यानि कोरोना से प 255 फिसदी यानि 29,88,709 हो गई है किसान आंदोलन के 150 दिन पूरे होने पर सन्यूत किसान मोचा ने जो बयान जारी किया है उसने एक बार फिर साबित किया कि ऐसे समय में जब सरकार ने देश की जनता को मरने के लिए छोड़ दिया है तब मानव मुल्य अगर कहीं जिन्दा है तो वह किसान आंदोलन जैसे जन सरुकार के मंच बरी है महामारी से तो देश पहले ही हलकान है सरकार अगर ऐसा दुशाहस करती है तो यह बड़ी त्रासिदी का सबब बन सकता है जाहिर है इसे लेकर देश की गहरी आशंका और चिंता है किसान ने इस संभावना पर बेह चलुरी सावान जाए यह बॉड़र्स पर वॉलेंटीर्स पूरी तरह से मदद कर रहे हैं किसान मोर्चे के रास्ते में जो भी ऑक्सिजन या अन्य सेवाई लेकर वहान पहुच रहे है वॉलेंटेर्स उन वहानों को पूरी मदद करके गंत्व अस्थानों तक पहुचा र सब्सक्राइब चुनाब बंद कराथे किसानों के शाथ शरूजंत नहीं चलेगा। भारत में कोरुना वारज के बर्ते मामलों से गंबे रीशिति को देखते वे। आस्ट्रेलिया ने मंगलवार भारत से सबी सीधी उडानों को 15 महीं तक तुरन प्रभाव से स्थागित कर दिया गया और इंडियर प्रीमियर लीग में भाग ले रहे खिलाडियों को स्वदेश लौटने का इंजाम खुद करने का निर्देश दिया है जिसके बाद भारती क्रिकेट बोर्ड ने टूर्नामेंट समा प्राक्त होने के बाद खिलाडियों की सुरक्षित स्वदेश वापसी का भरोसा दिया है बिसी से का यह बयान तीन ऑस्ट्रेलिया एक खिलाडियों के स्वदेश लौट जाने के बाद आया है राजस्ताइन रॉयल्स के एंड्यू टाय और रॉयल जलेंज बैंगलोर के के एडम जंपा ने और आईपियल से हटने का फैसला किया औस्ट्रेलिया ने कोविड-19 मामलों के बढ़ने के कारण मंगलवार को भारत से सबी सीधी उड़ानों को पंद्रह मई तक तुरन प्रवाव से इस्तागित कर दिया बिसी सीय सीयो हेमांग अमीन ने खिलाडियों को स चिंता करने की ज़रत नहीं है आज के डेरी राउंड अप में बस इतना ही न्यूस क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें साथी रेश और दोनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिस वेबसाइट भी जरूर देखें फेस्बुक